बीजेपी के साथ रिष्टा तोर कल सीमितीस सीधे अपने पार्टी के विधायकों के साथ बैठक करने पहुंचे और इस बैठक के बाद सीमितीस जैसे ही एक अन्य मार्ग इस्तित अपने घर से निकले सीधे वो राज भवन गया और राज जेपाल फागु चवहांस से मिलकर मंत्री मंदल को बरखास्त करने की मांग नहीं की बलकि उन्होंने इस्तिपा दे दिया ऐसे में अब जो बीजेपी जेडियू सही तमाम दलों के मंत्री थे उनका मंत्री पद छिन गया है आज सुबह से ही मंत्रियों के घर के बाहर पोश्टर चिपकाए जाने लगे हैं जो उपमुख्य मंत्री थे उनके घर के बाहर पुर उपमुख्य मंत्री जो किसे विभाग के मंत्री थे उनके घर के बाहर जिस विभाग के मंत्री थे उस विभाग के नाम के साथ पुरो मंत् नाम है जिसमें नितिस कैबिनिट के तमाम वो मंत्री है जो बीजेपी कोटे से भी आते हैं जेडु कोटे से भी आते हैं और इसके आलावे जो जीतन रामाजी की पार्टी से हैं उनके बेटे उनका भी नाम सामिल है 29 लोगों का है और इस आफ़ दोर पे लिखा है 98-2022 के अपराहन के प्रभाव से बेहार राज के मंत्री ते था स्रे नितीश कुमार मुख्य मंत्री के मंत्री परसद के सदस्थ नहीं रहें तो यह साफ हो गया है कि CM-30 के जो मंत्री मंडल में है वो अब यह लोग नहीं है और यह पत्र राजभवन के उर से जारी किया गया है अमीर शुभानी जो मुख्य सचिव हैं राज जिपाल के आदेश से वो इस पत्र को जारी कर चुके हैं और CM-30 के वो खास अधिकारी भी माने जाते हैं लेकिन दखिए तारकिशोर परसाद जो के बेहर के उपमुख्य मंत्री थे अब वो उपमुख्य मंत्री नहीं रहें उनके घर के बाहर तो अब वो फोस्टर भी चिपकाए जा चुके हैं जिस पे लिखा गया है पूर उपमुख्य मंत्री रेनु देवी जो की बिहार की मुख्य मंत्री थी बीजेपी कोटे से बीजय कुमार चौधरी सिख्षा मंत्री थे जेडिव कोटे से वेजंदर यादो जेडिव कोटे से असोक चौधरी जेडिव कोटे के थे सीला कुमारी ये भी जेडिव कोटे संतोष कुमार शुमन जो है लेशी सिंग, समराठ चौधरे निरज कुमार सिंग, शुभास सिंग, नितिन नवीन शुमित कुमार सिंग, सुनिल कुमार, नारायन पुरसाद, जयंत राज, अलुक, रंज, जमा खान और जरक चमार के नाम जो है इस पत्र में है जो नितिस कैमिट में मंत्री थे और यह पत साथ है जो नेतिस केमिट के मंत्री थे वो तमाम लोग भी अब मंत्री नहीं रहे हैं क्योंकि एक नई सरकार का गठन हो रहा है आज जब सियम नितिस आज सपत लेंगे राजभवन में उनके साथ साथ तेजस्वी आदो सपत लेंगे उप मुख्य मंत्री के रूप में और उनका और इंतेजार है साफ हो जाएगा लेकिन बीजेपी कोटे जेडिव कोटे हिंदुस्तानी अवा मुर्जा कोटे से और साथ साथ एक जो एंडिपेंडेंट थे निर्दली है थे शुमित सिंग उनका भी मंत्री पद जा चुका है इसकी पत्र जारी कर दी गई है अधि